तो आप सभी का स्वागत दोस्तों एक बार फिर से मेरे टेरेस गार्डन में। और आज फिर से हूँ मैं आपके साथ एक नई वीडियो, नई इन्फॉर्मेशन और नया सब्जेक्ट लेकर। और आपसे हमेशा की तरह वही रिक्वेस्ट, वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी कीजिए प्लीज़। तो दोस्तों, एक वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि मेरे पास रोज़ के बहुत सारे प्लांट हैं और बहुत सारी वैरायटी है और मैं उस पर आपको वीडियो बनाकर दिखाऊंगी या उसके बारे में बताऊंगी, लेकिन मैं इंतज़ार करे जा रही हूँ। और मेरे रोज़ पे जो है flower जो है, बर्ड्स तो इतनी सारी है, लेकिन एक भी कली खिलने का नाम नहीं ले रही है। ये देखिए, छोटी वाली भी बिल्कुल नहीं खिल रहे हैं, सिर्फ ये वाले पे फूल खिले हैं और काफ़ी सारे तो मैंने अब तोड़ भी लिए, सिर्फ इसलिए कि यूँ ये बिल्कुल प्योर देसी वैरायटी है। तो जो इसके फूल जो हैं मॉर्निंग में या शुरू में जो होते थोड़े थोड़े वाइट हो जाते हैं और बाद में होते होते ये जो है पिंक होके होके झड़ जाते हैं। ये देखिए, ये मेरा बिल्कुल देसी गुलाब, ये भी देसी है, पर देखिए इसकी भी कलियां इतनी सारी हैं और कोई भी खिल नहीं रही है। ये यहाँ पर मेरा येलो रोज़, इसमें भी कोई कली नहीं खिल रही है। ये मेरा आ, बटन रोज़ है, पिंक कलर का छोटा सा। ये वाला वाइट रोज़, इसमें भी कोई बर्ड्स अभी नहीं है। ये मेरा, ये भी देसी रोज़ है वैसे, इसमें एक आध मैंने ऐसे ही लगा रखा है कुछ, ये भी खिलने को तैयार नहीं है। ये भी देसी में दूसरी वैरायटी है, ये हाइब्रिड वैरायटी है ये वाली, ये भी हाइब्रिड है। और ये दोनों जो है मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं। तो आज मेरा सब्जेक्ट रोज़ की कटिंग लगाना ही है फ्रेंड्स। हालांकि अभी ये थोड़ा जल्दी हो रहा है क्योंकि ठंड बहुत भयंकर पड़ रही है और पता नहीं कटिंग ग्रो होंगी कि नहीं होंगी, लेकिन मैं चाहती थी कि मैं थोड़ा जल्दी लगा के आप लोगों को दिखा दूं ताकि आप लोग भी जो है रोज़ की कटिंग लगाने की तैयारी शुरू कर दें। उसके लिए ये देखिए, मैंने ये बिल्कुल मीडियम साइज़ की कटिंग ले रखी है और इनको देखिए मैंने फ़िलहाल कुछ टाइम, थोड़े टाइम पहले से एलोवेरा में लगा के रख दिया था, मतलब एक एक आध घंटा अभी हुआ होगा, ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है। तो ये देखिए, और बिल्कुल मैंने मीडियम साइज़ की ली है, कुछ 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 छोटी भी हैं, ज़रूरी नहीं है कि सारी मोटी हैं। तो हर तरह की कटिंग मैंने ले रखी है। हालांकि मैंने कुछ कटिंग कल भी लगा दी थी और कुछ और भी एक्सपेरिमेंट मैंने किया था, लेकिन मैं वीडियो बना नहीं पाई। तो आज मैं फिर से आपको कटिंग लगा के दिखा रही हूँ। ये देखिए, और उसके लिए सॉइल जो है, मिट्टी मैंने बिल्कुल भुरभुरी बनाई हुई है। इसमें कोई भी जैसे देखिए चिपचिपापन या जैसे चिकनी मिट्टी होती है उस टाइप की नहीं है। इसमें पानी होगा भी तो ड्रेन आउट हो जाएगा बिल्कुल।
वैसे आजकल सर्दियाँ हैं तो जो एक बार आप पानी डाल दोगे तो दो चार पाँच सात दिन आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, ये मैंने एलोवेरा से निकाल लिए और अब मैं इसको देखिए इस तरह से लगा रही हूँ। कुछ भी नहीं करना है, ये बिल्कुल ऐसे ही एज it is लगा देनी है। और एलोवेरा के लिए भी काफ़ी लोगों ने पूछा था, तो एलोवेरा इसलिए लगाया जा, में लगाया जाता है क्योंकि एलोवेरा जो होता है आपके कटिंग के लिए या आपके उसके लिए रूटिंग हार्मोन्स का वो काम करता है। और जो कटिंग है उसमें जो जड़ें होती हैं उनको जल्दी डेवलप करने का वो काम करता है। तो ये देखिए, ये सब मैंने लगा के रख दिए इसमें इस तरह से। और अगर आपको इससे थोड़ी सी मोटी और भी कटिंग मिलती है तो वो भी आप लगा सकते हैं। मैंने कुछ कल लगा ली थी इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा अभी ज़रूरत थी नहीं, ये सिर्फ मैं दिखाने के लिए कटिंग लगा रही हूँ फ़िलहाल। और फिर इसमें आपको ऐसे पानी डाल देना है अच्छे से, एक बारी में अच्छे से आप डाल दीजिए। और उसके बाद इसको उठा के किसी शेडी या कवर्ड एरिया में आप रख दीजिए इस तरह से। अब मुझे और चार पाँच दिन आपको पाँच छः दिन अभी इसमें पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए ये पानी कितनी आसानी से ड्रेन आउट इसमें से हो गया है। हफ्ता दस दिन में आपको खुद ब खुद इसमें से जो शूट्स हैं वो निकलते दिखेंगे, तो आप इसको बाहर निकाल लीजिए। बस इसी तरह से आपको अपनी कटिंग लगा लेनी है और इसमें कोई बहुत बड़ा मेथड है नहीं। और अभी तो ठंड इतनी पड़ रही है कि कहीं शेडी भी में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, हालांकि आप इसको थोड़ा सा कवर में रख सकते हैं ताकि आपकी जो कटिंग है वो ख़राब ना हो। और ये मेरी पिछली बार की कटिंग है जो मैंने बरसात में लगाई थी और ये देखिए ये भी लग गई है और इसने तो flower भी देना शुरू कर दिया है। हालांकि ये जो हाइब्रिड जो होती हैं वो थोड़ा मुश्किल से लगती हैं, ज़्यादातर नहीं लगती है, मैंने देखा है लगाकर। लेकिन जो देसी वैरायटी होती है वो बहुत जल्दी ग्रो कर जाती है, उसको ज़्यादा दिक्कत नहीं आती पनपने में। इसके अलावा मैंने रोज़ के साथ एक और एक्सपेरिमेंट किया है जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। हालांकि मैं इसको हिलाना नहीं चाहती अभी, तो यहाँ से मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये मैंने इसमें जो है ग्राफ्टेड वाला जो मेथड है वो अप्लाई किया है। मैंने दूसरे वाले जो रोज़ है हाइब्रिड वाला उसकी कटिंग को इसमें ग्राफ्ट किया है। तो देखते हैं इसका रिजल्ट। अभी मुझे ये सब भी काम मैंने कल ही किया था क्योंकि ये मेरा बहुत बड़ा एक रोज़ का आ, मतलब ट्री समझ लीजिए, बहुत बड़ा पेड़ है, तो इसमें मैंने कई जगह ये एक्सपेरिमेंट किया है। इसमें भी वही है, पर मैंने इसको कवर करके अच्छे से रखा हुआ है तो इसे निकाल नहीं पाऊँगी। देखते हैं अब इसका रिज़ल्ट आगे क्या मिलता है मुझे। इसके अलावा ये इतनी सारी मैंने कटिंग लगा दी है। अब देखते हैं इनमें से कौन सी कौन सी होती है या नहीं होती है। अब मुझे खुद याद नहीं है कि मैंने कौन कौन से कलर की लगाई है। उसका रिज़ल्ट भी मैं आपको बहुत जल्दी दिखाऊंगी।
इसके साथ साथ जैसे ही मेरे रोज़ के बर्ड्स खिलेंगे, उस पर भी मैं आपको बहुत जल्दी एक अच्छा सा वीडियो बना के दूँगी, क्योंकि मेरे रोज़ जो हैं ये सर्दी ने ना बुरा हाल करके रखा हुआ है। और फूल हैं कि खिलने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, इन पे मत जाइए, ये मुझे किसी ने गिफ्ट दिए थे, इसलिए मैंने ऐसे ही लगा दिए। देखिए ये, और कटिंग लगेगी तो ठीक है, नहीं लगेगी तो फूल ही सही है ऐसे ही। इस ये तो खैर मेरा पिछले साल का है, अब ये काफ़ी अच्छा डेवलप हो गया है। बस रोज़ की कलियां नहीं खिल रही हैं। और आपसे जाते जाते वही निवेदन, वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।